Hello friends, welcome back to our channel. आज हम बनाते हैं बच्चों के फेवरेट donuts, जो हमने बिना यीस्ट बिना अंडे से बनाए हैं, एकदम सॉफ्ट बने हैं। तो चलिए फिर बनाते हैं donuts. Donuts बनाने के लिए हमने लिया है एक कप मैदा, आधा कप शुगर पिसी हुई, वन फोर्थ कप दही, दो Tbsp butter, baking powder एक टीस्पून लिया है और baking soda one fourth teaspoon. तो चलिए एक बाउल में हम इसे इसे हमें छानना है। सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हम छान लेते हैं। इसे छानने से हमारे donuts अच्छे स्पॉन्जी और सॉफ्ट बनते हैं, इसलिए हम इसे छान लेते हैं। इसमें हम सोडा उसी मात्रा में डालेंगे जितना बताया है, क्योंकि ज़्यादा डालने से ज़्यादा टेस्ट आता है। अभी इसमें हम दो टेबलस्पून Butter मिक्स कर देंगे। आप Butter की जगह तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम मैदे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसी में one fourth cup curd mix करके इसे अच्छे से मिला लेते हैं। इसे हमें हल्के हाथ से ही गूंदना है, ज़्यादा प्रेशर देकर नहीं गूंदना है, जस्ट इसे बाइंड करना है। देखिए ये हमारा अच्छा सा डो एक बन चुका है। अभी थोड़ा सा हाथों में तेल लेकर ऊपर से हम उसको ग्रीस करके हाफ एन आवर के लिए कपड़ा ढक कर छोड़ देते हैं। तो चलिए फिर हाफ एन आवर हो गया है हमारा, देखते हैं डो फर्मेंट हो गया है कि नहीं। देखिए कितने अच्छे से फर्मेंट हो चुका है, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फर्मेंट हो चुका है डो। तो चलिए फिर अभी हम इसके डोनट बनाते हैं। इसमें से हम एक बॉल लेकर उसे हम बेल लेते हैं। जिस सरफेस पे हम बेलेंगे उसी उसी पे हम थोड़ा सा मैदा डस्ट करके बॉल को रोल करते हुए उसे बेल लेते हैं। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है।
इसे हम रोल करते हुए बेल लेते हैं और आप देख सकते हैं हमने इसे कितना मोटा रखा है। अगर आपके पास डोनट कटर है तो बहुत ही इजी है, लेकिन हमारे पास डोनट कटर नहीं था, इसीलिए हमने एक जुगाड़ लगाया है। ये मैंने कटोरी ली है और ये है एक मेडिसिन का ढक्कन, जिससे हम अंदर वाला गोल कट कर लेते हैं। और ये देखिए हमारा डोनट कट के रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम दूसरा डोनट को भी कट कर लेते हैं। और ये हमारे सारे ही डोनट कट हो चुके हैं। तो चलिए फिर इसे हम फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए हमने लिया है ऑयल। ये देखिए हमारे सारे डोनट्स रेडी है फ्राई करने के लिए। हम ऑयल चेक कर लेते हैं। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। इसे धीमी आंच में ही हमको फ्राई करना है। तो चलिए फिर एक एक करके हम इसे तल लेते हैं। इसे हमें धीमी आंच में ही पकाना है। अगर आप हाई फ्लेम में पकाते हैं तो ये ऊपर से तो कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से कलर आ चुका है अभी। इसे हम अलट पलट कर फ्राई कर लेते हैं। ये हमारा हो चुका है। देखिए आप कैसा कलर है। अभी हमारे डोनट्स बनकर रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अभी हम इसे चॉकलेट में इसे डिप करते हैं। चॉकलेट के लिए हमें चाहिए Dark Chocolate और White Chocolate थोड़ा डेकोरेशन के लिए। तो हमने यहाँ पर Dark Chocolate लिया है। इसे हम डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट कर लेते हैं। नीचे हमने कटोरी में गर्म पानी लिया है और इसे चलाते हुए हम इसे मेल्ट कर लेते हैं।
ये हमें थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, इसकी कंसिस्टेंसी हमें थोड़ी फ्लोई चाहिए, इसीलिए हम इसमें एक स्पून जितना मिल्क ऐड कर लेते हैं। नॉर्मल Room temperature का मिल्क ऐड करके इसे हम मिक्स करके इसे थोड़ा पतला कर देते हैं। देखिए, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अभी हम White Chocolate को रेडी कर लेते हैं। White Chocolate में भी एक स्पून जितना हम मिल्क ऐड करके उसे भी पतला कर देंगे। अभी ये हमारा White Chocolate भी देखिए रेडी हो चुका है। इसकी भी कंसिस्टेंसी देखिए। तो चलिए फिर अभी हम इसे दोनों दोनों चॉकलेट, White Chocolate और Dark Chocolate रेडी हो चुके हैं। अभी हम इसे डीप करते हैं। डीप करने के लिए हमने चॉकलेट को एक कटो प्लेट में थोड़ा स्प्रेड कर लिया है। और ये है मेरा बेटा जो मेरी हेल्प कर रहा है। वो बहुत पीछे पड़ा था कब से कि मुझे डोनट बना बना के दो, डोनट बना के दो। इसी की डिमांड पे मैंने आज डोनट बनाए हैं। तो आप भी देखिए ये वीडियो और आपको कैसा लगता है आज की रेसिपी, प्लीज़ नीचे कमेंट करिए। और सभी को हम एक एक करके चॉकलेट में डीप करके हम उसे रेडी कर लेते हैं। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। और अभी तो बच्चे घर में हैं और बच्चों को भी बोर हो जाता है, तो उनको भी ऐसी छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करिए। तो चलिए अब हम इसकी डेकोरेशन कर लेते हैं। डेकोरेशन के लिए देखिए मेरे पास White Chocolate था, इसीलिए मैंने इसे थोड़ा मेल्ट करके देखिए हम इसकी ऐसे लाइंस छोड़ रहे हैं। डेकोरेशन आप अपने मन से कैसे भी कर सकते हैं, आपको जैसे भी अच्छा लगे आप वैसे डेकोरेशन करिए। मुझे ये इतना अच्छे से नहीं लगा, इसीलिए मैंने क्या किया, फोक लेकर उसमें थोड़ा सा लाइंस जैसे खींच लिया है। देख सकते हैं आप, मैं इसे फोक की हेल्प से थोड़ा डिज़ाइन देने की कोशिश की है।
बाकी बचे donuts को भी हम इसी तरह डेकोरेट कर लेते हैं। मेरे पास थोड़े गोल्डन और सिल्वर कलर के बॉल्स थे जो केक में यूज़ होते हैं, उसे भी मैंने इसके ऊपर थोड़ा स्प्रिंकल कर दिया है। ये मेरा बेटा उसके ऊपर स्प्रिंकल कर रहा है। आप अपने मन से कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं। मुझे थोड़ा Dark Chocolate कम पड़ गया था, इसलिए मैंने फिर से उसे रेडी करके बाकी donuts को भी डिप कर लिया था। अब ये हमारे donuts रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे और सुंदर दिख रहे हैं हमारे donuts, एकदम टेस्टी। देखिए, मैं इसे आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं हमारे donuts. तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिए और प्लीज़ फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। और अगर आपके पास इस डेकोरेशन में से White Chocolate भी नहीं है और स्प्रिंकलर्स भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप शुगर को ग्राइंड करके powder शुगर लेकर उससे भी आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching. देखते रहिए और स्वस्थ रहिए।